दोस्तो आज हम एक ऐसे विशे के बारे में बात करने जा रहे हैं जिस विशे पर अभी तक बात्ची थोड़ी सी कम हुई है विशे इसलिए में तो पूर्ण है कि पिछले कुछ वर्षों में सोशल मीडिया का और यूट्यूब का जो उदे हुआ और उसने कुछ खिड़कियां ऐसी खोली राजनेतिक समवाद को प्रस्तुत करने के लिए जिसने हर किसी को अचम्भित किया खासतोर से मीडिया को अपने फौलादी पंजों में लेने के जो इरादे अब तो एन्डिया सरकारी कहना पड़ेगा जो इन्होंने दिखाए और किये और चिस थंच से सारे मीडिया को सारे मीडिया तंत्र को अख़बारे हो या टेलिविजन निउस मीडिया हो उसको अपन में ये युद्ध कौन लड़ेगा ऐसे में अन्याय और असत्य की खिलाफ कौन खड़ा होगा फिर वहां से एक आशा की किरण नजर आती है वो सोशल मीडिया और वो यूट्यूब जिसका उपयोग मोदी जी ने पिछले कुछ वर्षों में सफलता पूर्वक और नए आयाम दे कर किया कभी कभी क्या होता है कि ये जिन जब बोतल से बाहर निकलाता है तो फिर बोतल में जाता नहीं है लेकिन जब इसके दूसरे आयाम सामने आने शुरू है जहां पर साधान व्यक्ति बिलकुल कॉमन मैं आर्किल एक्ष्मन का कॉमन मैं जो आप जैसा हम जैसा या हमारे जो प्रभुद पैनलिस्ट हैं उनके जैसा जब ये सामने आने शुरू हुए इन्होंने अपने विचार रखने शुरू किये और विचार रखने के लिए उन्हें जब एक प्लैटफॉर्म मिलना शुरू हुआ तो कही ना कही फिर ये सब्ता दीश अचमबित होने शुरू हुए ये कौन सा नया यूग आ गया ये कौन से नए प्लैटफॉर्म से जो हमें चुनाती दे रहे हैं क्योंकि इन्होंने ना किवल चुनाती दी इन्होंने एक नई उपीनियन बनाई इन्होंने नए इन्फलेंसर्स पैदा किये यहां पर बहुत सारे नाम है किसी एक का नाम क्यालू मैं लेकिन एक नाम है ऐसा भी जिसको नाम मैं लेना उचीद भी समझूँगा धरूर आठी जिनके कुछ वीडियोस नहीं बहुत हद तक जाके इस सत्ता की कलाई खोली बाते सब को पता थी लेकिन उसका जो प्रस्तुती करण था वो बहुत क्रिस्प था एडिटिंग बहुत मजबूत थी लोगों तक बात पहुची युवा थे 15 साल का बच्चा हो 10 साल का बच्चा हो या 20 साल का हो या फिर 60 साल का बूड़ा हो वो धरूग की बात करते वे नजर आए और फिर इस पूरे संसार में बहुत सारे धरूग पैदा हुए एक धरूग नहीं सेकड़ो हो गए जो अपनी ओपीनियन देते रहें कहीं न कहीं भारत की उस दबे कुछले वर्क की उपीनियन जिसकी कोई सुन नहीं रहा था उसको उन्होंने एक प्लैटफॉर्म दिया मुझे लगता है कि जो भी इंडिया गटबंदन की जीत हुई है या तानाशाई की जो भी हार हुई है या बैक स्लाइडिंग हुआ है वो कि यहां भी कई ऐसे प्लैटफॉर्म आये जिन्होंने कुछ दुश्परचार किये संसनी खेज खबरे की लेकिन हमारा चैनल हमेशा इस रूप में सामने आया कि हमने संसनी खेज खबरों से अपने आपको दूर रखा हमने अपनी टियार पी उनके द्वारा बढ़ाने में क कहीं ना कहीं छोटी सी छोटी चाप छोड़ने में हम भी कामयाब हुए लेकिन उस कामयाबी की पीछे बहुत बड़ा हाथ सिर्फ हमारा चैनल नहीं बलकि वो सारे प्रबुद विद्वान जो हमारे चैनल से पर आते थे उन सब को आज की तारह एक में सबसे पहले तो मैं नमन करूँगा कि वो सभी हमारे पैनलिस्त वो हमारे सारे मित्र जो हमारे चैनल से पर आए उनका जो योगदान है अतुली है मैं उनको शब्दों में पैसे में धन है किसी से तोल नहीं सकता क्योंकि जो देश की सेवा उनने की है इसके द्वारा देश को जिस एक काले ख्लाब जी आपके पास याता हूं और आपसे प्रतिक्रिया लुगा आप बहुत सारे ऐसे मुद्वों को अपने प्रोग्राम से उठाते हैं जिने कोई छूता नहीं और वो समाज के मुद्धे हैं प्रेम हो, गीत हो, संगीत हो, या फिर वो कहानिया जो सुजाता या उस जैसी फिल्मों से निकलती हैं, जहां पर लोगों को अच्छूत समझा जाता था, कुछ ऐसी विधाएं जिनके बारे में कोई आज भारत बात नहीं करता, आप उनके बारें बात करते आए, मुझे लगता है कि कहीं न कहीं आपने हमारे समाज के उन पहलों को चुआ, जिसको चूने से सोशल मीडिया भी डरता है, लेकिन आप चूते हो अपने प्रोग्राम्स में, सत्ते हिंदी के उपर हर अविवार को, आपको क्या मैसूस होता है कि यूट्यूब या सोशल मीडिया इन्हों ने जिस धंग से काउंटर किया एक गौर्वर्मेंट के प्रोगंडा को और एक जनता की तस्वीर को सामने रखने का प्रयास किया, आप इस सारे परिदर्श को अपने चश्मे से किस रूप में देखते हैं, अमिता आप शिरवास्तो जी, बहुत बहुत शुक्रिय देखे ऐसा है कि चुकि हम लोग वेकलफिक माध्यमों के बारे में बात करें, यानि और अर्टनेट मीडिया के बारे में बात करें हैं, तो यह जिस मीडियम में इसमें हम बात करें, वो वेकलफिक मीडियम ही है, और वो वेकलफिक मीडियम क्यों क्रियेट हुआ, इसको थो जिस तरीके का सरकारी करन हुआ है पिछले कुछ समय से मैं कहूंगा कि पिछले 10-15 साल मान लीजिए 10 साल पिछले मुदी साब को जोड़ लीजिए थोड़ा उससे पहले का वक्फा ले लीजिए कि अग्योट नियां के वहां है पारत करें लुटी और रहा है उसकी वाज़ेशा समय प्रवरतन में भी वेखलबिक वीडिया नहीं एक मेडिया था आज हम अपने जमाने में अपकने बात करने और आपने रखेक का नाम लिया एक आपसे चाहिए और उनके बारे में तो वाकी बहुत चर्चा हुई क्योंकि उनके एक वीडियो कि जो मोदी की जो उन्होंने जैसे जो कहानी बताई रियर स्टोरी करके तो उनका एक वीडियो बहुत चर्चित हुआ था दो करोड से ज्यादा उसके व्यूज आये तो क्या है कि लोगों को अब किसी टेलिवीजिन चैनल के आगे बैठ करके किसी डिवेट का या किसी रिपो परण की नीती में शामिल है कि उन्होंने पत्रकारों को सुचना देने का तंत्र भी जहां वो खत्म कर दिया है कि पहले हम लोग रखे भाई और हम और सुनिल जीर हम लोग जिस तरीके से पत्रकारता करते हैं मैं तो इन लोगों से बहुत कमतर हूं हर मामले में तो लेकिन पर अभी यह था कि आपके आपको कम से कम एक्सस रहता था मिनिस्टर्स के पास में निपीज्थ के पास में तो अगड़। अधरवाइस कोई खबर चोटी सरकार अपने हिसाफ से मैनिपिलेट करती थी इसलिए वहां रिपोर्टिंग बिल्कुल खत्म हो गई इसलिए दस साल में आप देखें कि उससे पहले मंदमौन सिंग के कारेकाल के दौरान यही मीडिया था जिसने कौमनमल्ग घोटाले से लेक आप हाई दी मीडिया ने उसको उजागर किया और जनता के सांधर दखा लेकिन 10 साल के अंदर कुछ ऐसा हुआ कि धिरे-देरे सरकार का जो एक रवया था उसके चलते और सरकार की कहना चाहिए नीति का नुसरन करने के लिए यह सरकार का एक तरीके से समर्शन करने के चक्क जो है वो दिरे दिरे मीडिया ऐसा होता चला गया तरकार की सक्ती के विजा से भी कि वो जह है वो उसने पॉरिटिकल रिपोर्टिंग भी बंद कर दी और धीरे जिरे सोशल रिपोर्टिंग भी बंद हो गई मैं आपको यह बता रहा हूं कि इस बार एलेक्शन में मुझे यह सब्सक्राइब को मिला कि जितने बड़े न्यूस चैनल से सबने अपनी बड़ी हाई-फाई प्रोग्रामिंग का विज्यापन तो बहुत किया वह एक मार्केटिंग और सेल्स की स्टेड़ी हो जाथी कि आप अपने अंकर को मार्केट करें आप अपने प्रोग्रामिंग को चुनाओं के बात देखी वो स्टिक कहीं किसी रिपोर्टिंग में किसी चैनल में कभी दिखाई नहीं थी हम लोग जहां तक मुझे याद है सुनील जी और रकेश जी भी उस बात की तरदी करेंगे शायद कि जब हम चुनाओं की कवरेज करते थे क्योंकि मैं चुनाओं प रहें कहां कोई और समझचा या ने पानी भीजिनी के समझचा या कहीं काउंटिंग धीनी हो रहें किसी जब कामला होता था तो यह सारी खबरें लाइव आती थी और उनको रिपोर्टर से चीले तेनाथ तो रिपोर्टर स्टिंगर्स का एक डेटवर्क होता था जो तरीब अंदाज में में कलफिक मीडिया ने किया वह आपके यूट्यूब चैनल्स ने किया वह आपके डिजिटल मार्दियम में जितने आपके सोचल मीडिया साइट से जाए वेस्बूक हो इंस्टाग्राम हो यूट्यूब हो और ट्विटर हो इन सबने बहुत अच्छी तरे के स्काम किया तो वह जो चीज थी वह उसने आप देखेंगे उससे दर्शकों में एक भरोसा बढ़ा है सबसे बड़ी बात है कि चुकि मुबाइल की वजह से यानि आप चुकि सेलफोन की वजह से सबको एक्सेस है मीडिया का तुरंट एक्सेस है और लाइव एक्सेस लग बंध हो गई है वह लोग भी चैसी अस आपने समाच से जूड़ी खबर अपनी ज़रूट कहश। जा Alright किसान अंदोलन का मामला ले दिये, किसान अंदोलन की खबरे में में नहीं आई और जो आई भी तो वो इस घट की इस तरीके से आई कि जैसे किसान जाए उस समाज के दुश्मन है, मजदूर एक जमाना था जब हम लोग जब रिपोर्टिंग करते हैं आप पत्रकारता में उस अख़्बार थे जादे चैनल की ख़वर होती किसाब यह शहरों में सलकों पर जान लग गया है, सलकों की लाईव जैसे तो मजदूरों को इस तरह से देखा जाता है, इस तरह से गिसानों को देखा गया, किसाब वह तो भषोटे ज extremes नए इस लोग फ़गणा कर देखकर के कि जो लोग, किसी भी वषय फर अंदुलन करां यानि अपनी समाज के दृष्वाइन वाइक्राग्पिक मीडिया ने छीप उलेट जाकर और कि उनकी समाज ज्माज को समझे क्षिश की वाइक्राग्पिक मीडिया निए दिखाया कि नहीं यह हमारे समाज का जरूरी हिस्सा है, इनकी बात सुनी जानी चाहिए, और आप उसका असर देखेंगे कि आज वैकल, उस वैकल पिक मीडिया की ताकत की विज़े से देखिए, कि उत्तरफदेश से लेकर के महरास्ट में, बिहार में, जहां कहीं भी, इंडिया गटबंधन के गटक दलो ने अच्छा प्रदर्शन किया है, आप आएंगे कि रूरल इडाकों में उनका प्रदर्शन बहुत जादा अच्छा है, क्यों क्योंकि उनकी पेनेट्रेशन वहां पर रही है, उनकी एक ऑनलाइन प्रेजेंस भी रही है, लोग जमीन पर जाकर के फारंपरिक त सोचल मीडिया के बाकी प्लेटफॉर्म के जरी है, उनको जगा मिलती रही है, इसका असर यह हुआ है कि जनता जहें, कहां पर क्या हो रहा है, तो उसका उसकी वज़ा से लोगों में एक जागरुकता आई है, यह जो पार्टी है, यह जो गटबंदा ने, यह हमारे लिए क् जैनता है, तो चुनाओं में उसका आशर की यह जिखा है, फिर से इस तरह का आई हुआ है, यह जुके मैं lump दस्धूर्फ क्याइब जिखा समेद लिखद हो दो आए, व्लगारे जिस टरह के भांडों küim борशान लेक्शी है, यह मट अंसर उसके उसके म्याड़ते है, सब्सक्राइब कर देखेंगे कि कॉंग्रस ने किस तरीके से कैच अप किया इस बार सोचल मीडिया पर रहूल गांधी जह उनके जो वीडियो होते थे यूट्यूब इनके वीडियो को देखने वाले जल्शकों की संक्या उनके द्यूस के संक्या नरेंदर मोदी के वीडियो की संक्या से कहीं ज्याजा थी तो उससे दिखा कि भई हाई हाई इनकी लोग परता बढ़ रही है लोग पसंद कर रहे हैं तो वह अपने आप में एक थ तो कमेंट करते हैं वो भी आपको तुरन पता से जाता है कि यह यह कौन लोग हैं क्या कहना चाहरा है तो सारी चीदें आपको तुरन दिख जाती है तो यह शीशे की तरह साफ मामला है इसमें किसी तरह की कोई मैनिपलेशन की गुंजाईश कम से कम प्लैटफॉर्म पर नहीं है आपकी राय में अगर आपको तुपर नीचे करते हैं और उसको पकड़ने के भी टूर्स है पैक चेकिंग के इतनी डिवाइसे आ गई है इतने तरीके आ गए हैं आप देखें यूट्यूबर से कितना तुपर नीचे को आगे बढ़ाया है यानि विपक्ष की राजनीचे को उसने आगे बढ़ाने में मदद की जी दिनेश जी बहुत मैत्तपूर्ण दिंदू उठाये हैं आपने